Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी कि हम hot work पर अगर काम करने जाते हैं तो सेफ्टी कैसे रख सकते हैं। ठीक है, किसी भी hot work के लिए अगर हम जाते हैं तो हम खुद को कैसे सेफ्टी प्रिवेंट करें और ऐसा क्या करें कि जिस भी जगह हम काम कर रहे हैं वहाँ कोई एक्सीडेंट ना होने पाए और साथ ही जो पीपल काम कर रहा है उसे भी कोई बॉडी हार्म ना होने पाए। तो इन सब के बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगी कि जब भी hot work करते हैं तो उसमें किस किस तरीके के ख़तरे आ सकते हैं। अब देखिए, आप कहीं काम करने जा रहे हैं, hot work करने जा रहे हैं, अब कंबस्टेबल मटेरियल्स जो हैं आप उनके पास काम कर रहे हैं जो कि जल्दी आग पकड़ लेते हैं, वो वाले मटेरियल्स के पास अगर आप काम कर रहे हैं, मान लीजिए आप welding कर रहे हैं, ठीक है, या फिर cutting कर रहे हैं। अब welding कर रहे हैं तो उससे निकलने वाली जो चिंगारियां हैं वो आपको तो हार्म करेंगी, साथ ही मान लीजिए कोई कंबस्टेबल मटेरियल रखा है, मान लीजिए पेट्रोल ही रखा है, तो वो चिंगारियाँ अगर निकलती हैं, मान लीजिए flammable मटेरियल है, उनने आग पकड़ ली तो ये ख़तरा हो सकता है। तो इस तरीके के हैज़ार्ड आपको hot work में फेस करने पड़ सकते हैं। तो इनके लिए कैसे प्रिवेंशन रख सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले तो हमें ध्यान देना होगा कि जहाँ भी हम वर्क कर रहे हैं, किसी भी हॉट hot work कर रहे हैं कहीं भी, तो जो भी हमारे आसपास का एरिया है देखना चाहिए वहाँ पे कौन-कौन से सामान रखे हुए हैं। ठीक है, ऐसा तो नहीं कोई फ्लेमेबल केमिकल ही रखा हो वहाँ पे जो केमिकल जल्दी आग पकड़ ले। ठीक है, ऐसा तो नहीं कोई गैसेस वहाँ पे हों इस तरीके की जो जल्दी आग पकड़ ले। ठीक है, तो इन छोटी छोटी चीज़ों का पहले ध्यान देना चाहिए hot work के लिए। अब देखिए, किसी भी hot work पे काम शुरू करने से पहले परमिट इशू कराना पड़ेगा। पहले उसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास परमिट होना चाहिए जो भी hot work की लोकेशन है। अब परमिट कैसे बनेगा, पहले वहाँ जाएंगे, चेक किया जाएगा कि कहाँ पे किस तरीके का मटेरियल रखा हुआ है, पूरी चेकलिस्ट मेंटेन की जाएगी, उसमें सारी चीज़ें चेक की जाएंगी कि जो भी पर्सन वर्क करेगा उसे क्या-क्या पीपीज़ लगेंगी और कैसे वहाँ जो भी एरिया उसकी सेफ्टी प्रिवेंट करनी है। सारी चीज़ें चेक करने के बाद उन्हें इशू होगा वर्क परमिट। जब वर्क परमिट इशू होगा तभी उसी के बाद कोई भी पर्सन वहाँ वर्क करने जा सकता है। Hot work permit issue कराने के बाद ही अपन वहाँ काम कर सकते हैं। अब ये इशू कौन करेगा, इशू करेगा सेफ्टी डिपार्टमेंट की तरफ से ये hot work permit issue होगा, देन उसके बाद कोई काम कर सकता है। वो परमिट मिलने से क्या होगा, काम करने में सेफ्टी भी रहेगी और जो पर्सन काम कर रहा है उसे भी कोई हार्म नहीं होगा। अब देखिए, hot work permit जब भी इशू होगा तो उसमें क्या-क्या चीज़ें चेक की जाएंगी। तो सबसे पहले फायर फाइटिंग इक्विपमेंट्स जो रहते हैं, जो फायर प्रोटेक्शन इक्विपमेंट्स रहते हैं, उनको चेक किया जाएगा। ऐसा तो नहीं वो वर्किंग कंडीशन में ही ना हो, तो पहले उन्हें चेक किया जाएगा कि फायर प्रोटेक्शन जैसे कि डिटेक्टर्स हैं, एक्सटिंग्विशर्स हैं, और वो काम करने की कंडीशन में है या नहीं, वर्क कर रहे हैं या नहीं, ये सारी चीज़ें चेक करनी होंगी। फायर स्प्रिंकलर है वो वर्क कर रहा है या नहीं, क्योंकि hot work थोड़ा रिस्की होता है, तो ये सारी चीज़ें बिल्कुल काम करती होनी हुई चाहिए। जो भी इक्विपमेंट है वो सारे अवेलेबल होने चाहिए और वर्किंग कंडीशन में होना चाहिए, जिससे अगर कोई भी ऐसा हज़ार्ड होता है, कोई भी ऐसा ख़तरा होता भी है तो तुरंत हम आग भी लग जाए तो हम तुरंत उसे बुझा पाएँ। तो ये सारी चीज़ें चेकलिस्ट जब मेंटेन होगी उसमें चेक किया जाएगा, ठीक है। अब देखिए किस कैसे प्रिकॉशंस हम ले सकते हैं। सबसे पहले तो जो भी वॉल है, फ्लोर है, वो कोशिश करें कि फायर प्रूफ मटेरियल से बने हों, hot work जहाँ पे हो रहा है, ठीक है। उसके बाद अगर कोई भी पर्सन welding कर रहा है या गैस Cutting कर रहा है तो उसने शील्ड पहनी हो। शील्ड होती है एक प्रोटेक्शन रहता है फेस का, फेस गार्ड रहता है वो, बॉडी गार्ड रहता है, जिससे क्या होता है कोई भी स्पार्कल मतलब कोई भी चिंगारी अगर निकलती है तो वो बॉडी को हार्म नहीं कर पाती है, कोई नुकसान नहीं होता है इससे। तो ये ध्यान रखना चाहिए कि जो भी welding कर रहा है और या फिर जो भी उनके आसपास है वो सब ये चीज़ें ध्यान रखें। जो welding कर रहा है वो पूरा बॉडी प्रोटेक्शन पहने जिससे उसको कोई भी हार्म ना हो, और जो भी एरिया है आसपास का उसे भी देख के काम करना होता है। तो वो सारा एरिया तो कैसे सेफ हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे परमिट जो इशू किया उन्होंने चेक कर लिया है सारी चीज़ें, तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी। फिर पर्सन को भी ध्यान रखना होगा ना सारी चीज़ों का कि वर्क कैसे करना है, बिल्कुल केयरफुली वर्क करना है, ठीक है। अब देखिए मान लीजिए शायद ऐसा hot work करने उसे कन्फाइंड स्पेस में जाना पड़े, तो हमें इसका भी ध्यान रखना होगा जिस भी कंटेनर में वो जा रहा है, जिस भी टैंक में वो जा रहा है, तो उसमें कौन सा मटेरियल पहले रखा गया था, तो वो मटेरियल खाली हो जाएगा। उसके बाद जो उसकी वेपर्स रहती हैं वो भी हमें निकालनी होंगी, वेपर्स एंड फ्यूम्स जो भी रहता है वो सारी चीज़ें निकाल के तभी उसके अंदर welding कर पाएंगे। जैसे मान लीजिए कोई भी कंटेनर है उसमें होल हो गया या लीकेज हो रहा है, तो उसमें welding तभी होगी जब वो कंटेनर खाली होगा और उसकी सारी वेपर्स और फ्यूम्स हम निकाल देंगे, तभी उसमें welding कर पाएंगे, ठीक है। क्योंकि क्या होता है ये hot work से क्या है, आग जल्दी पकड़ सकती है, ठीक है, ब्लास्ट भी हो सकते हैं। इसलिए हमें ये सारी चीज़ें ध्यान रखना होगा कि जो भी फ्लेमेबल और कंबस्टिबल मटेरियल है वो जहाँ भी कंटेंट है, किसी भी इक्विपमेंट में कंटेंट है, सबसे पहले तो वो इनक्लोज होना चाहिए, ठीक है, पूरा ढका हुआ होना चाहिए। और जो भी वहाँ के आसपास की जगह है वो एकदम क्लियर होना चाहिए, नीट एंड क्लीन होनी चाहिए, जिससे जो भी वर्क करने जा रहा है पर्सन उसको कोई दिक्कत ना आए काम करते वक्त, ठीक है। तो hot work hot work precautions हम ऐसे ले सकते हैं। प्रिकॉशंस में ये सारी चीज़ें रहेंगी। और साथ ही हम पीपीज़ कैसे पहन सकते हैं, क्या-क्या पीपीज़ यूज़ कर सकते हैं खुद को प्रिवेंशन देने के लिए जो भी वर्क कर रहा है पर्सन, तो उसके लिए मैं आपको बताती हूँ।
देखिए ये है hot work के लिए कैसे खुद को प्रिपेयर कर सकते हैं। ये इसकी पूरी चेकलिस्ट बनी है। सबसे पहले welding कैप आपको पहनना ज़रूरी है। देन उसके बाद डस्ट मास्क पहनना ज़रूरी है। आपको मास्क पहनना इसलिए ज़रूरी है जिससे कोई भी ऐसा केमिकल हो वहाँ पे, जिस जो भी welding करते वक्त जो भी थोड़ा बहुत स्मोक निकलता है वो आपको हार्म ना कर सके। देन उसके बाद लेदर welding जैकेट पहनना ज़रूरी है जिससे आपकी बॉडी पर कोई भी हार्म ना हो। लॉन्ग पैंट्स पहनने चाहिए, बूट पहनने चाहिए, लेदर बूट्स होने चाहिए, वर्क जो भी सेफ्टी शूज़ रहते हैं जस्ट लाइक उसी की तरह रहते हैं ये भी। उसके बाद सेफ्टी ग्लासेस, जिससे हम काम कर रहे हैं जो भी चिंगारी अगर निकल भी रही है तो उससे हमारी आइज़ को कोई भी हार्म ना हो, ठीक है। फिर उसके बाद welding हेलमेट रहता है, ये ये पूरा फेस को ऐसे कवर कर लेता है, ठीक है, तो ये भी पहनना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद ग्लव्स, ग्लव्स जो रहता है वो welding प्रूफ रहते हैं। ये welding के लिए यूज़ करने वाले ग्लव्स रहते हैं जिससे आपके हैंड्स को, जो आपके पाल्म्स हैं उनमें कोई प्रॉब्लम ना हो। फिर उसके बाद लेदर एप्रन पहनेंगे, जिससे क्या होगा, जो भी चिंगारी निकलेगी तो वो सीधे ऐसा ना हो कि आपको जला दे, तो इसलिए लेदर एप्रन पहनेंगे जिससे जो भी चिंगारी निकले तो वो आपको हार्म ना करे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसमें रहती हैं, आप प्रिपेयर कर सकते हैं खुद को hot work के लिए। तो देखिए, अगर आप ऐसे प्रिकॉशंस लेके खुद को सेफ्टी प्रिवेंट करवा के अगर वर्क करते हैं तो क्या होगा, आपकी इंडस्ट्री का जो भी hazards हैं वो भी कम होंगे और आप hot work सेफली कर पाएंगे और कोई बड़ा एक्सीडेंट भी नहीं हो पाएगा। तो ये था आज सेफ्टी एट hot work. जब भी हम hot work में काम करते हैं तो किस तरीके से हम सेफ्टी प्रिवेंशन ले सकते हैं, तो ये था hot work के लिए। So thank you.